अगर मैं आपको एक चीज यहां पे बोलूं कि बिना किसी दवाई के, बिना किसी शैंपू के, बिना किसी तेल के, बिना किसी जड़ी बूटी के, अगर एक चीज यहां पे मैं ऐसी बताऊं कि जिसके इस्तेमाल करने से आपके बाल जड़ से काले हो जाएं, तो कैसा रहेगा आपके लिए? जी हां दोस्तों, आज मैं ऐसी ही एक ऐसी चीज के बारे में बताने वाला हूं कि ना आपने दवाई का सेवन करना है, ना आपने किसी और चीज का सेवन करना है, ना बालों में कुछ लगाना है, कुछ नहीं करना है आपने। तो आज इस वीडियो में मेरे साथ एंड तक जरूर बने रहिए, क्योंकि बहुत ज्यादा खास चीज लेके आया हूं। पूरे यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगी ये चीज। ऐसी चीज के ऊपर मैंने रिसर्च करी है और आपके बीच में लेके प्रेजेंट हुआ हूं। तो वीडियो में एंड तक मेरे साथ जरूर बने रहिए। बहुत कमाल की चीज है, बहुत जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। ऐसा लाभ जो लोग अपने बालों को डाई करवाते हैं, ये करवाते हैं हर हफ्ते में, 15 दिन में, 20 दिन में, उसे permanent छुटकारा दिलवा दूंगा मैं। इतनी मेरी गारंटी और इतना भरोसा आपको होना चाहिए। दोस्तों, जो नुस्खा मैं आपके बीच में लेके आज प्रेजेंट हुआ हूं, उसके अंदर पता कितनी ताकत है? उसके अंदर इतनी ज्यादा ताकत है कि आपके जो बालों की जो जड़ें हैं ना, वो सफेद जो हो चुकी है, उनको permanent रूप से काला करने की ताकत रखता है आज का नुस्खा। बस आपने समझना है कब लेना है, कैसे लेना है, कितनी देर लेना है, कितनी मात्रा में लेना है, क्या, क्यों, कब, कैसे, ये 4 क्वेश्चंस आप अगर समझ गए तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं यहाँ पे। फिर आप बड़ा इजीली अपना ट्रीटमेंट कर पाएंगे, बड़ा इजीली चीजों को समझ पाएंगे, बड़ा इजीली उसका लाभ आपको मिलने लगेगा, मिलना चालू हो जाएगा बस। तो दोस्तों आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं कि कैसे लेना है, क्या करना है, क्या वो चीज है। कुछ नहीं करना आपने, एक तांबे का आपने बर्तन लेके आना है, कम से कम बता रहा हूं 1 लीटर का। 1 लीटर का तांबे का बर्तन लेके आए। उस तांबे के बर्तन को आपने अच्छे से धो लेना है। अब आपने एक चीज करनी है, एक आपने लेके आनी है चांदी की रिंग ले आए, छोटी सी चांदी की रिंग लेके आनी है। दोस्तों बहुत पावरफुल चीज है। अब आप वीडियो को ऐसे समझ के कि तांबे का लोटा, रिंग, क्या बोल रहे हैं गुरुजी, अब ऐसे बीच में छोड़ के अगर जाएंगे तो फिर कुछ नहीं होने वाला। दोस्तों मैं कोई भी चीज यहाँ पे अगर आपके बीच में लेके आता हूँ तो उस पर बड़ी रिसर्च करके, आजमा के, उसका रिजल्ट लेके तब आप लोगों के बीच में मैं यहाँ पे रखता हूँ चीज़ों को। उससे पहले मैं कुछ नहीं बताता आपको, या फिर ऐसी चीज़ें बताता हूँ जो आयुर्वेद में अपने आप में बहुत दमदार चीज़ें हैं, जिनसे 100% रिजल्ट निकलता ही निकलता है। या फिर मैं ऐसी चीज़ें लेके आता हूँ जिन पे अगर मैं रिसर्च भी ना करूँ तो ऐसी चीज़ें आपको मैं बताता हूँ जो अपने आप में सिद्ध चीज़ें हैं, जिनका बेनिफिट मिलता ही मिलता है।
तो दोस्तों सिर्फ इतना करना है आपने, एक तांबे का लोटा 1 लीटर का कम से कम होना चाहिए, और एक चांदी का छल्ला, जैसे मैंने यहाँ पे धारण किया हुआ है, ये चांदी का छल्ला, एक चांदी का छल्ला, बस ये दो चीजें आप रखिए। चांदी शुद्ध होनी चाहिए, तांबा शुद्ध होना चाहिए, बस। अब दोस्तों आपने उस लोटे को पानी से भर देना है रात के टाइम पे, सोते टाइम पे, उसके अंदर ये चांदी की रिंग डाल देनी है, ढक के उसको रख दें। सुबह उठते ही उस पानी का सेवन करें आप, बस, और कुछ करने की जरूरत नहीं है। कुछ नहीं खाना, ना तेल लगाना, शैम्पू लगाना, ना किसी दवाई का सेवन करना, ना किसी चीज का सेवन करना, सिर्फ पानी पीना है तांबे के लोटे का। अब कितने दिन पीना है जी? अब कुछ लोग सोचेंगे जी मेरे तो पूरे बाल वाइट है, मैं कितना टाइम लगेगा। देखिए कुछ लोगों के साइड में वाइट हो जाते हैं, जैसे मेरे भी है काफी, कुछ हैं, दो चार इधर हैं, दो चार इधर हैं, बट मुझे इतनी ज़्यादा जरूरत नहीं है क्योंकि मैं साइड से छोटे करवा के रखता हूँ, ऊपर के बाल मेरे काले हैं, तो इतने ज़्यादा मुझे इतनी इसकी नीड नहीं है। जिनको ज़रूरत है मैं उनकी बात करता हूँ, जिनको ज़रूरत है वो लोग इसका इस्तेमाल करिए, या फिर जिनकी पूरे ऊपर वाले बाल भी पूरा सफ़ेद हो गए, वाइट हो गए, तो वो यूज कर सकते हैं। जो डाई करवाते हैं वो यूज कर सकते हैं। अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप इसका इस्तेमाल करिए। इसका इस्तेमाल मैक्स टू मैक्स जिन व्यक्तियों के पूरे सर में वाइट बाल है, ऐसे लोगों को 9 से 10 महीने मैक्सिमम इस्तेमाल करना पड़ेगा, और 9 से 10 महीने में सारे बाल काले हो जाएंगे। दोस्तों मैं लिख के दे सकता हूं आपको ये चीज़, क्योंकि आयुर्वेद में वर्णित है और ये हमने खुद आजमाई भी है कई लोगों पे। 99% तक आपको इसमें बेनिफिट मिलेगा देखने को, और आपके जो व्हाइट बाल हो गए ये जड़ से काला करता है बेसिकली। बट इसमें बशर्ते दो चीजें आपकी सही होनी चाहिए, जो चांदी का आप इस्तेमाल करेंगे वो शुद्ध होनी चाहिए और तांबे का इस्तेमाल करेंगे वो शुद्ध होना चाहिए। बस ये दो चीजों का आपने ध्यान रखना है, तो आपको 100% इसका रिजल्ट मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबा लें, क्योंकि ऐसे कंटेंट यहाँ पे आपको हमेशा मिलेगा। तो आज के लिए इतना ही है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।